हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे boondi ke laddoo, जिसे हम मोतीचूर के लड्डू भी कहते हैं। ये देखिए, हमने ये besan को हम फेंट लेंगे बहुत अच्छे से और फिर इसके अंदर हम डालेंगे फूड कलर। जैसा कलर आप देना चाहें, डार्क या हल्का। ये देखिए, इसे इतना ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। अब हम बनाएंगे बूंदी। ये देखिए, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। बूंदी हम बारीक भी बना सकते हैं, थोड़ी सी मोटी भी बना सकते हैं। ये हमारी बूंदी ना बहुत ज़्यादा बारीक है और ना ही बहुत ज़्यादा मोटी है। ये देखिए, इसे हम बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये खाने में बहुत अच्छे, बहुत जायके के लगते हैं। अब हम इसे धीरे-धीरे हम इसमें निकालेंगे। इससे इसका सारा ऑयल भी निकल जाएगा। और ये देखिए, जितना हमने besan लिया था उतनी हम चीनी लेंगे। अब इधर हम इसकी चाशनी बनाएंगे और पानी चीनी से थोड़ा सा कम लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम कलर, जो कलर हमने उसमें डाला था besan में, और इसमें थोड़ा सा हम नींबू डालेंगे। और हम इसे तार वाली चाशनी नहीं बनाएंगे, यह थोड़ी गाढ़ी सी होनी चाहिए, चिपचिप वाली होनी चाहिए, लेकिन तार नहीं होना चाहिए उसमें चाशनी में। ये देखिए, चिपचिपाहट सा होना चाहिए इसमें। ये बहुत अच्छे से खोल जाए और अब इसमें हम ये डालेंगे बूंदी। अब हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस हमारा बराबर चलता हुआ होना चाहिए ताकि ये बहुत अच्छे से चाशनी बूंदी के अंदर जज्ब हो जाए। और इसमें हम डालेंगे खरबूजे के बीज। हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे हम तकरीबन 15-20 मिनट ढक के रखेंगे। उसके बाद जब ये ठंडा हो जाए हम ये boondi ke laddoo बनाएंगे। ये देखिए कितने soft और बहुत जायके के, बहुत मज़ेदार बनते हैं। जब भी आपका दिल चाहे आप घर में फटाफट जल्दी से आप ये boondi ke laddoo तैयार कीजिए और खाइए और खिलाइए। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।
ये देखिए, ये कितने soft, कितने अच्छे boondi ke laddoo तैयार हो गए।